हरे Krishna. आज मैं आपको बताऊंगा कि इस घी में ऐसी क्या बात है कि इस घी से आपकी pigmentation बहुत जल्दी से लाइट भी होती है, ठीक भी होती है और आपकी स्किन भी रिपेयर होती है। आपने कई लोगों के मुंह से कमेंट ये सुना होगा, डॉक्टर साहब जब से हमने आपका दिया हुआ घी लगाया है इससे हमें बहुत अच्छे इफेक्ट आ रहे हैं। एक वीडियो में भी मैंने आपको ये बताया था कि मैं आपको जल्दी ही बताऊंगा कि इस घी में ऐसा क्या सीक्रेट है कि जिससे इसके इफेक्ट बहुत अच्छे आते हैं। मैंने इस घी का लिंक कमेंट बॉक्स में पिन भी किया है, आप इसको वहां पर जाकर पढ़ भी सकते हैं कि कितने लोगों ने इसके बहुत बहुत अच्छे रिव्यूज किए हुए हैं। तो ये बताने से पहले कि इस घी में ऐसी क्या क्वालिटी है या फिर मैंने इसमें ऐसा क्या मिलाया है कि इससे इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हो गए हैं, आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि ये घी खरीदने से या फिर ये घी लगाने से आपके साथ में कोई चमत्कार हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपके साथ में कोई चमत्कार नहीं होगा। आपकी स्किन धीमे धीमे करके रिपेयर होगी और रिपेयर होते होते ही ठीक होगी, क्योंकि ये विज्ञान है, क्योंकि ये नेचर है और आप नेचर के विरुद्ध नहीं चल सकते। तो इस घी को वो लोग नहीं खरीदेंगे जिनको ये लगता है कि उनकी स्किन काली हो सकती है या फिर जिनको स्किन की एलर्जी हो सकती है, वो इसको बिल्कुल मत खरीदना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो इसको यूज करें, एक दो बार यूज करें और इसको वापस कर दें। क्योंकि अगर मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ तो ये देखिए, मेरा ये मीशो का अकाउंट माइनस में चल रहा है। आप देख रहे हैं ना कि मेरा माइनस में कितने क्रेडिट होने हैं, यानी कि मेरा जो अकाउंट है माइनस में चल रहा है, यानी कि मुझे इतने रुपए का लॉस चल रहा है। क्यों? क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग घी खरीदते हैं, इसको खोलते हैं और इसको वापस कर देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो मेरे घी के चार्जेस थे वो सारे खत्म हो गए। इवन कुरियर चार्जेस जो मीशो अस्सी रुपए या नब्बे रुपए चार्ज करता है वो मुझे डबल पड़ते हैं यहाँ से भेजने के और वहां से वापस आने के, यानी कि वन एटी रुपीज या दो सौ रुपये मुझे पड़ते हैं एक घी को अगर कोई इसको वापस करता है। तो प्लीज़ ऐसे लोग इसको ना खरीदें या फिर ऐसे लोग मेरी वीडियो ही देखना छोड़ दें जिनको ये लगता है कि घी लगाने से उनका चेहरा काला नहीं पड़ना चाहिए या फिर जिनको ये लगता है कि घी से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। प्लीज़ आप मेरी वीडियो को मत देखा कीजिए, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसे लोगों की आवश्यकता नहीं है जो मेरी बात नहीं मानते हैं या फिर किसी दूसरे लोगों को गुमराह करते हैं जाकर। मैं आपको बता दूं कि जब तक आपकी स्किन सेंसिटिव है आपकी स्किन काली पड़ेगी, इस घी से भी काली पड़ेगी जब तक आपकी स्किन सेंसिटिव है, क्योंकि ये मौसम बरसात का है, क्योंकि इस मौसम में बहुत ज़्यादा चेहरे पर नमी होती है, पसीना आता है, तेलिया हमारी त्वचा होती है, तो इस सीजन में घी से चेहरे पर पिंपल्स निकलने के बहुत चांस होते हैं, आपके चेहरे पर एलर्जी होने के बहुत चांस होते हैं। तो जिन लोगों को घी लगाने से एलर्जी नहीं हो रही है वो लोग तो घी लगा सकते हैं, लेकिन जितने भी लोगों को चेहरे पर घी लगाने से एलर्जी हो रही है इस सीजन में, वो इस सीजन के निकलने का वेट करें, यानी कि जब ड्राई सीजन आ जाए, जब ये बरसात बंद हो जाए, उसके बाद में घी लगाएं। अभी आपने इतना बर्दाश्त कर लिया है अपनी pigmentation को, थोड़ा सा और बर्दाश्त करें। वैसे तो मैंने आपको पांच तरीके बता रखे हैं घी लगाने के लिए, उनमें से आप कोई भी तरीका यूज करके देख सकते हैं। फिर भी अगर आपको उन पांच तरीकों के बाद भी अगर आपको चेहरे पर एलर्जी हो रही है, पिंपल्स हो रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसको रख दें साइड में, आप इसको विंटर्स के मौसम में लगाएं। और हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम जब भी आपको घी मिले तो मुझे इसकी थोड़ी सी प्राइसिंग बढ़ानी पड़े, क्योंकि मैं इसमें ऑलरेडी माइनस में चल रहा हूँ। तो ऐसा भी करेंगे हम कि ये मेरे को माइनस में ना पड़े तो उसकी प्राइसिंग इतनी रखी जाएगी। हो सकता है कि मैं इसमें बीस या तीस या चालीस रुपये इसमें बढ़ा दूं जब मुझे नेक्स्ट टाइम मिलेगा। रही बात फेस पैक की, तो फेस पैक भी आउट ऑफ स्टॉक है मेरे पास में, कुछ ही पड़ा हुआ है। और जो सी बकथॉर्न और फेस ग्लो आपने मेरे को बताया था और कई लोगों ने ये कहा है कि डॉक्टर साहब उसको खाने से हमें रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिल रहे हैं, तो वो भी मेरे पास जल्दी ही उपलब्ध होने वाला है। कारण उसका यह था कि ट्रांसपोर्ट यहाँ पर बंद है, कांवर चल रही है, सावन का मौसम है, तो ट्रांसपोर्ट बंद है। और दूसरी चीज़, मैं जो भी चीज़ बनवाता हूँ बहुत थोड़ी बनवाता हूँ ताकि ताज़ी बनवा सकूँ और ताज़ी आपको दे सकूँ और ताज़ी के ताज़ी उसको ख़त्म कर सकूँ। आपने देखा कि जब आपको जिन लोगों ने अभी सेकंड टाइम घी मंगाया होगा, ये सौ ग्राम वाला, उन्होंने इसकी डेट देखी होगी कि ये कब बना हुआ, सबसे पहले कब बना हुआ था, सेकंड टाइम कब बना हुआ था और थर्ड टाइम कब बना हुआ था। ये जो घी बना हुआ है ये जुलाई के महीने में ही बना हुआ है, जुलाई दो हज़ार चौबीस ये घी, ठीक है। तो जुलाई दो हज़ार चौबीस में आएगा, जुलाई दो हज़ार चौबीस में ही आउट ऑफ स्टॉक हो जाएगा और ये बहुत अच्छा इफेक्ट आपके चेहरे पर देके जाएगा। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि ये घी आपको ताज़ा मिले। दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताया था कि इस घी में आखिर ऐसी क्या बात है कि जिससे आपका चेहरा इससे अच्छा हो जाता है या फिर आपके घर के बने हुए घी से ये बहुत बेटर काम करता है। उसका सीक्रेट है कि मैंने इस घी में दो गाय के घी मिक्स किए हैं। आपने देखा होगा जितने भी लोगों ने सौ ग्राम की डिब्बी अभी खरीदी है, क्योंकि पचास ग्राम की डिब्बी में पता नहीं लग रहा था वो, जितने भी लोगों ने सौ ग्राम की डिब्बी खरीदी है उनको दिख रहा होगा क्योंकि घी पिघला हुआ है तो कहीं उनको लगता है कि थोड़ा सा गाढ़ा घी है और कहीं लगता है कि उनका थोड़ा सा पतला घी है। कारण उसका यह है कि इसमें दो अलग अलग गाय का घी है। एक तो जिसके कान बहुत लंबे होते हैं वो भी देसी गाय होती है, जिसको बोलते हैं एटो गाय, उस गाय का घी इसमें है। उस गाय के घी की शुरुआत दो हज़ार रुपये किलो से होती है और दस हज़ार रुपये किलो तक बिकता है। इवन मैंने देखा है कि वो घी सत्रह हज़ार रुपये किलो तक भी बिकता है। दूसरा घी मैंने आपको इसमें ऑलरेडी बता रखा है, इसमें पहाड़ों वाली गाय का घी है जो कि छोटी छोटी गायें होती हैं जो कि नेचुरल तरीके से चरती हैं चारे को और पहाड़ों पर जो जड़ी बूटियां होती हैं उसको चरती हैं, तो इसलिए इस घी की क्वालिटी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आपको ये लग रहा है ना कि डॉक्टर साहब अपने घी का प्रचार इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डॉक्टर साहब को प्रॉफिट कमाना है, तो मैंने अभी आपको दिखा दिया है, इसमें मेरा कोई प्रॉफिट नहीं है। और अभी भी इस वीडियो को सुनने के बाद भी अगर कोई व्यक्ति इसको खोल के वापस करता है तो इसको सरासर बदतमीजी कही जाए, तो इसको हम केवल और केवल बदतमीजी कहेंगे कि आपको पता होने के बाद भी आप ये हरकत कर रहे हो। तो अब इसमें कोई सीक्रेट नहीं है कि इस घी में ऐसा क्या है जिससे कि आपको इफेक्ट बहुत अच्छे आ रहे हैं। आप इसको परचेज कीजिए और अगर इस सीजन में आपको एलर्जी हो रही है तो इसको विंटर्स तो इसको विंटर्स तक बचा के रखिए। दूसरी बात और सबसे मुख्य बात कि आपके शरीर के अंदर कोई भी हिस्सा काला है, वो चाहे कोहनी हो, वो चाहे घुटना हो, वो चाहे आपके अंडर आर्म्स हो, वो चाहे आपकी स्किन के फोल्ड्स हो, वो चाहे आपके लिप्स हो, या फिर कोई भी आपका प्राइवेट पार्ट हो, अगर आपको वो लगता है कि वो डार्कर है आपकी त्वचा से, तो आप उस पर घी की मालिश कर सकते हैं। मालिश मतलब इस तरह से घी लगाया और आपने इस तरीके से इसको रब कर लिया, इस तरीके से। बस इसको रात को लगाना है, सुबह इसको वॉश कर लेना है। आप तीन महीने बाद देखेंगे कि अगर आपने इसको लिप्स पर डेली लगाया है तो आपके लिप्स पिंक हो गए हैं, आपने कोहनी पर लगाया तो कोहनी आपकी साफ हो गई है, अगर आपने इसको अंडर आर्म्स में लगाया है तो अंडर आर्म्स आपके साफ हो गए हैं। और जिन बच्चों का रंग काला होता है उन बच्चों के लिए भी ये घी बहुत अमेजिंग है। उन बच्चों के आप पूरे शरीर पर मालिश कर सकते हैं, लेकिन अभी इस मौसम में मत करना, सर्दियों के मौसम में करना। आप खुद देखेंगे कि दो या तीन महीने के बाद में उनका रंग साफ हो गया है। और मैं तो आपको ये भी नहीं कहता कि आप मेरा घी ही खरीदें, मैं तो ये कहता हूँ कि उल्टा कि आप अपने घर का घी बना लें और अपने घर के घी से ये सारी चीज़ें करके देखें। आपके घर के घी से भी ये सारे काम हो जाएंगे जो भी मैंने यहाँ पर आपको बताए। हाँ, इस घी से बेटर तरीके से होंगे और आपके घर के घी से हो सकता है कि बेटर हो या हो सकता है कि बहुत स्लो आपको रिजल्ट मिले। ओके, तो चलिए मुझे इस वीडियो में यही जानकारी देनी थी। सी बकथॉर्न के लिए मैंने बता दिया है कि वो जल्दी ही आप लोगों को अवेलेबल हो जाएगा अगस्त में। चलिए, मैं प्रार्थना करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ रहें, आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे, परमात्मा सभी का भला करे।